IAS बनना था, तैयारी यूपीएससी एग्जाम की कर रही थी और बन गई जनपद अध्यक्ष, वो भी निर्विरोध। नरसिंहपुर जिले की जनपद अध्यक्ष बनी प्रतिज्ञा इन दिनों चर्चा में है। प्रतिज्ञा चर्चा में इसलिए है कि पहले तो निर्विरोध चुनाव जीता, करेली जनपद पंचायत नरसिंहपुर के अंतर्गत आती है। उसके अलावा चर्चा इस बात की कि अफसर बनने की राह छोड़ी, राजनीति की राह पकड़ ली। जी हां, pratigya Parihar जो हैं यहां करेली जनपद पंचायत में निर्विरोध जनपद पंचायत अध्यक्ष चुनी गई हैं और उनके नाम की चर्चा है अध्यक्ष बनने के बाद, क्योंकि अफसर बनना चाहती थी। और चर्चा इस बात की भी है कि कैसे ये सफलता हासिल हुई प्रतिज्ञा को। तो प्रतिज्ञा कह रही हैं कि राजनीति में आने का इरादा नहीं था, मजाक मजाक में लोग कहते थे कि राजनीति में भी आ जाओ, तो राजनीति में आने का सोचा और जनपद अध्यक्ष भी बन गई। सुनिए।
शुरुआत ऐसे हुई थी कि मजाक मजाक में बात उठी थी कि निर्विरोध, मतलब मुझे निर्विरोध बोल रही हूँ, जनपद पंचायत का चुनाव लड़ा देते हैं। फिर बात हमारे विधायक विधायक जी तक पहुँची, उनको लगा कि हाँ मैं शायद काबिल एक अध्यक्ष बन सकती हूँ, एक काबिल लीडर वहाँ पे बन सकती हूँ। तो वो आए, उन्होंने मुझे प्रेरित किया, मोटिवेट किया इस चीज़ में आने के लिए। अभी मैं तैयार नहीं थी politics के लिए, मेरी पढ़ाई चल रही है, तो मैं उसे बीच में नहीं छोड़ना चाहती थी। तो कहीं ना कहीं मुझे आ, काम तो हमेशा से समाज के विकास के लिए करना ही था, तो मुझे एक ये रास्ता दिखाया गया, एक बहुत ही बढ़िया जो मुझे अपॉर्चुनिटी मिली कि बहुत मुश्किल होता है निर्विरोध बनना, और शुरू से ही गणित ऐसा बैठा था कि निर्विरोध सभी मुझे सपोर्ट, सबने मुझे सपोर्ट किया। जब लोगों को पता चला कि मैंने फॉर्म भरा है सदस्य के लिए, तो सभी खुद से आके मुझे अध्यक्ष बनाने के लिए सभी ने बात आगे रखी। पढ़ना कभी नहीं छूटता है, तो पढ़ाई छूटी नहीं है, पढ़ाई तो मैं भी साथ में करूँगी ही, जब जब जहाँ जैसे सीखने मिलेगा वो तो चलता रहेगा। अभी ब्रेक करके जो बात आई है कि पहले था मेरा कि मुझे यूपीएससी की तैयारी मैं कर रही थी, बट मुझे इतना बड़ा मौका मिला, आ, मतलब एक IAS मेरी <laughs> दीदी ऑलरेडी हैं, पापा की राजनीति, पापा की काफ़ी इच्छा थी कि हम में से कोई एक, हम मेरे अलावा मेरे तीन भाई बहन और भाई बहन और हैं, तो काफ़ी इच्छा थी इनकी कि कोई एक राजनीति में भी हो, और उन्होंने मुझे काबिल समझा, उन्होंने मुझे अपॉर्चुनिटी दी, जिसके लिए मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ।
सुना आपने, प्रतिज्ञा कह रही हैं कि राजनीति में आने का सोचा नहीं था, पहले मजाक में बात होती थी। दरअसल इनके पिता चाहते थे कि तीन भाई बहनों में से कोई एक राजनीति में आए। प्रतिज्ञा के परिवार की पृष्ठभूमि के बारे में बता दूं कि इनकी बहन तपस्या भी चर्चा में रही हैं IAS, जिन्होंने कन्यादान करवाने से इनकार करवा दिया था। और अब चूंकि प्रतिज्ञा जो हैं उन्होंने ये बड़ा चुनाव जीता है, पहले तो जनपद सदस्य का चुनाव निर्विरोध जीता, उसके बाद जनपद अध्यक्ष भी निर्विरोध बनी और बन गई करेली जनपद पंचायत की अध्यक्ष।
इसी बात को लेकर चर्चा हो रही है। और प्रतिज्ञा, जैसा कि आपने सुना, वो खुद कहती हैं कि राजनीति हो या अधिकारी बनना हो, सेवा जनता की ही करनी है, तो क्यों ना जन सेवा कर ली जाए। यही वजह है कि प्रतिज्ञा ने अफसर बनने की राह को छोड़ा, राजनीति की राह की तरफ मुड़ गई और जीत गई जनपद अध्यक्ष का चुनाव भी। और उनकी चर्चा है, पारिवारिक पृष्ठभूमि उनकी राजनीति से जुड़ी रही है, दादी भी जिला पंचायत अध्यक्ष रही हैं। लेकिन चूंकि प्रतिज्ञा, जिन्होंने सोचा नहीं था कि अफसरी के अफसर बनने की पढ़ाई करते करते राजनीति में आएंगी और इतना बड़ा पद पाएंगी और वो जनपद अध्यक्ष भी बन जाएंगी, इसी बात को लेकर प्रतिज्ञा की चर्चा है। नरसिंहपुर से आप तक एक खबर पहुंचाई हमारे संवाददाता अनुज मवार ने। आप देखते रहे MP Tak.